रायबरेली से दिनेश प्रताप सिंह के खिलाफ चुनाव लड़ रहे सपा के जिला अध्यक्ष वीरेंद्र शंकर सिंह और वीरेंद्र यादव हमारे साथ हैं। वीरेंद्र जी, क्या स्थिति लग रही है आपको इस चुनाव में?
देखिए, मतदाता हमको वोट देने जा रहा है और हमारे पक्ष में है, लेकिन जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ने अपने मंत्री पद का दुरुपयोग किया है और पूरी सरकारी मशीनरी को इस चुनाव में झोंका गया है, सारे सारे पंचायत राज विभाग के अधिकारी, सभी मजिस्ट्रेट, सभी पुलिस के अधिकारी जिस तरह से मतदाताओं को प्रभावित कर रहे हैं, दबाव बना रहे हैं, धन बल बाहुबल का खुला नंगा नाच किया गया है। हम प्रेक्षक से कहते कहते परेशान हो गए। हम जिला निर्वाचन अधिकारी और पुलिस अधीक्षक से लगातार शिकायतें करते रहे, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। और लगातार मतदाताओं को प्रभावित किया गया बड़े पैमाने पर, मतदाताओं को रात में बंधक बनाया गया। आज भी मतदाता अभी बंधक हैं। मैं जगह बता दूं, आप चले जाओ वहां, आप चेक कर सकते हो।
ये गंभीर आरोप लगा रहे हैं आप।
बड़ी संख्या में मतदाताओं को बंधक बनाया गया है हर विकास खंड में। मैं कितने लोगों का नाम बताऊं, कितने विकास खंडों का नाम बताऊं जहां जबरदस्ती ग्राम प्रधानों को उनकी जांच करा करा करके उनके ऊपर दबाव बनाया गया कि तुमको हम प्रधानी नहीं करने देंगे, तुमको हम नहीं रहने देंगे प्रधान पद पर, तुम्हारे ऊपर गबन के आरोप लगवाएंगे। पुलिस से उनके ऊपर तमाम मुकदमे लिखवाए जा रहे हैं, तमाम फर्जी एप्लीकेशन लेकर के उनको डराया और धमकाया जा रहा है।
अगर हम बात करें तो छह विधानसभा सीटों में चार सपा के पास हैं, पंचायत चुनाव में क्या स्थिति है?
देखिए, हम पंचायत चुनाव में भी जनप्रतिनिधि हमारे अधिक हैं और जिस तरह से रायबरेली में समाजवादी पार्टी मजबूत है, जिस तरह के रायबरेली में आम जनमानस ने समाजवादी पार्टी को मजबूत करने का काम किया है, मैं धन्यवाद देता हूं रायबरेली की जनता को बार बार कि हमें छः में से चार विधानसभा जिताई और दो हम बहुत कम वोट से हारे। उसी जनता के चुने हुए ये जनप्रतिनिधि हैं, ग्राम प्रधान और क्षेत्र पंचायत के सदस्य, ये भी हमें मतदान देना करना चाहते हैं। बड़ी संख्या में हमारे सब समर्थक हैं, लेकिन जिस तरह से दबाव बना रही सरकारी मशीनरी, जिस तरह से विभाग के अधिकारी कर्मचारी, जिस तरह से पुलिस विभाग के लोग दबाव बना रहे हैं, खुलेआम सत्ता पक्ष का सरकारी मशीनरी का जिस तरह से दुरुपयोग हुआ है, रायबरेली के इतिहास में कभी नहीं हुआ है। मंत्री पद का दुरुपयोग, सभी जो हथकंडे अपना सकती थी भारतीय जनता पार्टी, वो यहाँ अपनाया गया है। खुलेआम पैसा बांटा गया, खुलेआम लोगों को प्रताड़ित किया गया।
इसकी शिकायत नहीं की?
इसकी शिकायत हम लगातार चुनाव आयोग से किए, मुख्य निर्वाचन अधिकारी से किए, जिला निर्वाचन अधिकारी से किए, चुनाव के जो प्रेक्षक हैं, सीनियर आईएएस हैं, मैं उनसे लगातार फोन पे बात करता रहा, उनसे मैंने रात भर कहा, परसों भी कहा, रोज कहता रहा, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई।
अच्छा, 2480 के आसपास वोटर हैं यहाँ पे, तो कितना वोट आपके पास लग रहा है आपको है?
देखिए, बहुसंख्यक वोट हमारे पास है और हमें वोट करेगा। हमें आज भी इतने दमन के बाद भी मुझे विश्वास है कि समाजवादी पार्टी के पक्ष में लोग वोट करेंगे।
आप जिलाध्यक्ष भी हैं, तो किस तरह की तैयारी की है आपने?
तैयारी हमारी है, हर हर ब्लॉक में हमारी तैयारी है, हमारे वर्कर लगे हुए हैं, हमारे जो समर्थक प्रतिनिधि हैं वो हमारे साथ हैं। लेकिन जिस तरह से दमन किया जा रहा है, ये सरकारी दमन जो हो रहा है ये गलत है। मैं इसकी निंदा करता हूं, मैं बार बार कहता रहा, लेकिन कोई कोई भी अधिकारी सुनने को तैयार नहीं, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। बड़ी संख्या में हेल्पर बनाए गए जबरदस्ती, साक्षर लोगों को निरक्षर बना दिया। मैं बताऊं, ऐसे ऐसे लोग जो ग्राम पंचायत अधिकारी रहे हैं, ग्राम पंचायत अधिकारी रहे हैं, वो बीडीसी हैं और उनको निरक्षर बना दिया गया और उनका हेल्पर ले लिया गया और कहा गया तुम्हें वोट नहीं डालना। जो आदमी ग्राम पंचायत का अधिकारी रहा हो उसे हेल्पर दे दिया गया जबरदस्ती। खीरो विकास खंड का मामला है, एक नाम मैं बता दूंगा, एक हैं वो ग्राम पंचायत अधिकारी पद से रिटायर हुए हैं और उनको जबरदस्ती हेल्पर दे दिया गया, इसलिए कि वो हमारे समर्थक मतदाता हैं। इस तरह से आ, आ, सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग करके लोगों को प्रताड़ित किया जा रहा है और प्रभाव में डाला जा रहा है कि वो उन्हें मत दें।
तो वीरेंद्र शंकर सिंह के गंभीर आरोप हैं। उनका कहना है कि लोगों को दबाव में डाला जा रहा है, प्र, प्रभावित किया जा रहा है और प्रताड़ित किया जा रहा है। ऐसे में ये चुनाव निष्पक्ष नहीं हो सकता है और उन्होंने शिकायत भी की है, तमाम बार शिकायत की, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। कैमरा सहयोगी हरिओम के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, Raebareli.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।